दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, स्वरोजगार को बढ़ावा देगी नीतीश सरकार, युवाओं को मिलेंगे अधिकतम 10 लाख तक के लोन। जी हां, बिहार कैबिनेट द्वारा पिछले महीने स्वीकृत मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना और मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना को 1 जून 2021 से लागू कर दिया जाएगा। बिहार के युवाओं में स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए इन योजनाओं के तहत अभ्यर्थियों के आवेदन और उसके निष्पादन के लिए ऑनलाइन पोर्टल बनाने का कार्य पूरा कर लिया गया है। इसके अलावा बिहार में स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए पहले से चल रही दो योजनाओं के तहत भी नए सिरे से आवेदन मांगे जाएंगे। सभी चार योजनाओं को मिलाकर बिहार के हर वर्ग के युवाओं के लिए अधिकतम 10 लाख तक का लोन सिर्फ एक प्रतिशत पर सरकार की तरफ से मुहैया कराया जाएगा। बिहार में स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए बिहार सरकार ने इसकी शुरुआत की है। बड़ी खबर, कोरोना के कारण 4, 5 और 8 जून को होने वाली छियासठवीं मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा स्थगित, नई तिथि की घोषणा बाद में। जी हां, बीपीएससी ने छियासठवीं मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा स्थगित कर दी है। यह लिखित परीक्षा जून में आयोजित होने वाली थी। आयोग ने इसकी आधिकारिक सूचना वेबसाइट पर एक नोटिस जारी कर दी है। इससे पहले परीक्षा के लिए आवेदन की तारीख भी बढ़ाई गई थी। आयोग के कार्यालय में संबंधित दस्तावेज के साथ हार्ड कॉपी जमा करने की अंतिम तिथि 7 मई से बढ़ाकर 17 मई कर दी गई है। बड़ी खबर, राज्य में ऑनलाइन पढ़ाई के लिए स्मार्टफोन डाटा देने की मांग, बिहार सरकार ने केंद्र से कहा बच्चों के पास गैजेट नहीं, इसीलिए हमारे ई लॉर्ड्स ऐप से पढ़ाई का फायदा नहीं। कोरोना काल में स्कूल बंद होने के कारण दूरदर्शन बिहार और ऑनलाइन ऐप ई लॉर्ड्स के माध्यम से कक्षाएं जारी है, लेकिन बड़ी संख्या में बच्चे इसका लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। बिहार सरकार ने कल इस बात को माना है। इसकी वजह यह है कि सरकारी स्कूल के ज़्यादातर बच्चों के पास डेडिकेटेड इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं है। यह बात राज्य के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने कही है। वे 17 मई को देश के शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक की अध्यक्षता में हुई बैठक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़े हुए थे। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव ने कहा कि बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई के लिए उपयुक्त डिजिटल डिवाइस उन्हें राज्य की ओर से देना होगा। इसके लिए समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत प्रावधान करने का अनुरोध किया गया है। बिहार सरकार समग्र शिक्षा अभियान के तहत 2021-22 के प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड में इसे अप्रूवल के लिए लाएगी। अगर इसे अप्रूवल मिल गया तो राज्य सरकार बच्चों को स्मार्टफोन दे सकेगी और डाटा की सुविधा उपलब्ध करा सकेगी।
बड़ी खबर, बिहार में अब पुलिसकर्मी भी काट सकेंगे चालान, थाना अध्यक्ष व सीनियर अधिकारी करेंगे वाहन चालकों की धरपकड़। जी हाँ, बिहार में अब पुलिस कर्मियों को भी चालान काटने का अधिकार दे दिया गया है। राज्य भर में पुलिसकर्मी भी अब सड़कों पर वाहन की धरपकड़ कर सकेंगे। उन्हें चालान काटने और कार्रवाई करने का भी अब अधिकार दे दिया गया है। अगले एक साल तक पुलिस कर्मियों को यह अधिकार दिया गया है। वहीं कोरोना काल में प्रदेश में लागू लॉकडाउन के दौरान भी अब पुलिसकर्मी वाहन चालकों पर कार्रवाई कर सकेंगे। अगली बड़ी खबर, सरकारी राशन दुकान में अब मिलेगा बिहार का गेहूं, किसानों से खरीदा गया गेहूं बांटेगी सरकार। जी हां, खाद्य विभाग की योजना है कि कुछ महीने बाद से प्रदेश की सरकारी राशन की दुकानों पर बेचा जाने वाला गेहूं बिहार का ही होगा। यही वजह है कि प्रदेश सरकार ने इस बार समर्थन मूल्य पर गेहूं खरीद के लिए पूरी ताकत लगा दी है। पिछले साल तक हुई खरीदी से अब तक करीब तेईस गुना अधिक खरीदी की जा चुकी है। सरकार की मंशा है कि गेहूं की खरीद इतनी कर ली जाए कि जन वितरण प्रणाली के तहत गेहूं बांटने के लिए दूसरे राज्यों पर निर्भरता खत्म की जा सके। अभी अपनी जरूरत का तकरीबन शत प्रतिशत गेहूं एफसीआई के जरिए दूसरे राज्यों से मंगाया जाता है। बिहार में अब निजी दुकानों में भी मिलेगा रेमडेसिविर, स्वास्थ्य विभाग ने दी अनुमति। जी हां, सदर अस्पताल के स्टोर से मिलने वाले रेमडेसिविर अब निजी दवा दुकानों में मिलेगी। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने अनुमति दे दी है। बिहार के हर जिले में यह सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। अभी फिलहाल बात करें तो मुजफ्फरपुर जिले में अभी एक ही दुकान को दवा बेचने की अनुमति दी गई है। बड़ी खबर, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पंद्रह जिलों के सामुदायिक किचन का वर्चुअल टूर किया। एचआईटी कोविड ऐप भी सीएम ने किया लॉन्च। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एचआईटी कोविड ऐप को लॉन्च किया है। Home isolation tracking Covid app के माध्यम से घर पर आइसोलेशन में रह रहे मरीजों की निगरानी की जाएगी। स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं के द्वारा निगरानी के पश्चात इन आंकड़ों की प्रविष्टि इस ऐप में की जाएगी, जिसका रखरखाव जिला स्तर पर किया जाएगा। पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इस ऐप का उपयोग सुपौल, गोपालगंज, औरंगाबाद, नालंदा तथा भागलपुर में सफलतापूर्वक किया गया है। मुख्यमंत्री ने इसे लॉन्च करते हुए कहा कि खुशी की बात यह है कि आज home isolation tracking HIT Covid app launch किया गया है। कोरोना से संक्रमित बड़ी संख्या में मरीज घर पर आइसोलेशन में रह रहे हैं। इन मरीजों के ऑक्सीजन स्तर की निरंतर निगरानी की आवश्यकता है, क्योंकि इस बार के संक्रमण में मरीजों के ऑक्सीजन स्तर गिरने के कई मामले सामने आ रहे हैं और जिससे उनकी स्थिति ज़्यादा गंभीर होती जा रही है। बिहार में कोरोना संक्रमण पाँच फीसदी से नीचे पाँच हजार नौ सौ बीस नए संक्रमित मिले। जी हां, बिहार में कोरोना महामारी की जांच की संख्या सोमवार को सवा लाख के पार हो गई। वहीं कोरोना संक्रमण दर पाँच फीसदी से नीचे आ गई है।
राज्य में पिछले 24 घंटे में 5,920 नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। वहीं पिछले 24 घंटे में एक लाख पच्चीस हजार तीन सौ बयालीस सैंपल की कोरोना जांच की गई है। वहीं आपको बता दें कि हमेशा की तरह पटना में सर्वाधिक 1190 नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। दूसरी तरफ कोरोना के बाद ब्लैक फंगस का कहर, पटना के अस्पतालों में 50 से अधिक मरीज भर्ती। जी हां, कोविड की दूसरी लहर के बाद अब ब्लैक फंगस यानी म्यूकर माइकोसिस का कहर शुरू हो गया है। अकेले पटना में पीएमसीएच, आईजीआईएमएस, एम्स के साथ निजी अस्पतालों में 50 से ज्यादा मरीज इस बीमारी से ग्रसित होकर भर्ती हुए हैं। कोविड के साथ डायबिटीज के मरीजों के लिए यह जानलेवा साबित हो रहा है। आईजीआईएमएस में 20, एम्स में लगभग 16, पीएमसीएच में 7 के अलावे रूबन, पारस और बिग हॉस्पिटल में भी इस बीमारी से संक्रमित कई मरीज भर्ती हैं। अगली बड़ी खबर, भीषण चक्रवर्ती तूफान का असर बिहार में भी दिखेगा, कई जिलों में मौसम लेगा करवट। जी हां, मंगलवार से बिहार में मौसम बदल सकता है। दरअसल देश के कई राज्यों में तूफान आया हुआ है। चक्रवर्ती तूफान ताउते ने सोमवार को मुंबई और उसके आसपास के इलाकों में जमकर कहर बरपाया है। तूफान के रास्ते में जो कुछ भी आता गया उसने उसे अपनी चपेट में ले लिया। तूफान की वजह से कल मुंबई में जोरदार बारिश भी हुई है। मौसम विभाग की माने तो भीषण चक्रवात तूफान का असर अब बिहार में भी दिखेगा। मिल रही जानकारी के अनुसार मंगलवार को इसका असर बिहार के कई जिलों में पड़ेगा। आकाश में बादल छाए रहेंगे। यह स्थिति 20 मई तक रहेगी। बताया गया है कि तेज हवा के साथ मौसम में बदलाव होगा और तापमान में गिरावट होगी। अगली बड़ी खबर, नीतीश पर भड़के तेजस्वी, बोले मुख्यमंत्री से शासन नहीं चल रहा है, हमें कुर्सी दे दीजिए, सीएम अपने अंतरात्मा को जगाए, हम सरकार चलाकर दिखा देंगे। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सोशल मीडिया पर लाइव के जरिए सीएम नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा है। सोमवार को मुख्यमंत्री को सीधे चुनौती देते हुए कहा कि आपसे अगर बिहार का शासन नहीं चल पा रहा है, हमें कुर्सी दे दीजिए, सरकार चलाकर दिखा देंगे। उन्होंने यह भी कहा कि नीतीश कुमार पूरी तरह से थक चुके हैं, उनको अगर बिहार की चिंता होती तो पिछले साल से लेकर अब तक का समय मिला, इतने समय में कमिश्नरी लेवल पर अस्पताल खुल गया होता, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया गया। बड़ी खबर, बैंकों में अब 31 मई तक 4 घंटे ही होंगे काम, 2 बजे तक ही खुले रहेंगे बैंक। जी हां, कोरोना का असर बैंकों के कामकाज पर भी पड़ रहा है। इसे लेकर बैंकों में अब 31 मई तक 4 घंटे ही काम होंगे। दोपहर 2 बजे तक ही बैंक खुले रहेंगे। यदि बैंक में पैसा जमा करना हो या निकासी करनी हो तो 2 बजे से पहले ही कर ले। कोरोना को लेकर सभी बैंकों में 31 मई तक दोपहर 2 बजे तक ही कामकाज होगा। बिहार में लॉकडाउन की अवधि में विस्तार के बाद यह फैसला लिया गया है।
अगली बड़ी खबर, कोरोना से निपटने के लिए एक्शन में कांग्रेस, कोविड कोऑर्डिनेशन कमेटी का किया गया गठन। जी हां, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के बिहार प्रभारी भक्त चरण दास ने बिहार कोविड समन्वय समिति का गठन किया है। कांग्रेस ने 12 सदस्यीय टीम का गठन किया है। बिहार में कोरोना से लोगों को हो रही परेशानियों को देखते हुए यह फैसला लिया गया है। यह समिति अस्पतालों में बेड, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर, भोजन, एंबुलेंस, टीकाकरण के लिए पंजीकरण जैसी आवश्यकताओं की व्यवस्था करेगी। गौरतलब है कि बिहार में कोरोना महामारी के इस दौर में विपक्ष काफी एक्टिव नजर आ रहा है। रविवार को नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सभी विपक्षी दलों के साथ वर्चुअल मीटिंग की थी और कोरोना में लोगों तक मदद कैसे पहुंचाई जाए इस पर चर्चा की गई थी। अगली बड़ी खबर, बिजली बिल जमा करने पर मिलेगा स्पेशल डिस्काउंट, जाने किन शर्तों का करना होगा पालन। जी हां, बिहार में बिजली बिल उपभोक्ताओं के लिए अच्छी खबर है। अब उपभोक्ताओं को बिजली बिल जमा करते समय विशेष डिस्काउंट मिल सकेगा। यह डिस्काउंट पूरे तीन फीसदी का होगा। इसके अलावा ये सुविधा उन उपभोक्ताओं के लिए है जो स्मार्ट मीटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। बिजली कंपनी के द्वारा दी जा रही तीन फीसदी छूट में एक और शर्त उपभोक्ताओं के लिए रखी गई है। इन छूट का लाभ वैसे उपभोक्ताओं को ही मिलेगा जो एडवांस बिल जमा करेंगे। यदि बिल की राशि माइनस में चली जाती है तो इसका लाभ उन्हें नहीं मिल सकेगा। और अंत के बड़े खबर, गंगा में मिले लाशों पर हाईकोर्ट सख्त, नीतीश सरकार से मांगा मौत का आंकड़ा। जी हां, बिहार के बक्सर जिले में गंगा घाटों पर लाश मिलने का मामला तोड़ पकड़ने लगा है। इस मामले में पटना हाईकोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। सोमवार को पटना हाईकोर्ट ने बक्सर में गंगा नदी के पास मिले शव को लेकर सुनवाई की। कोर्ट ने राज्य के मुख्य सचिव और प्रमंडलीय आयुक्त को दोबारा से विस्तृत हलफनामा दाखिल करने का निर्देश दिया है। सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने आंकड़े में अंतर्विरोध पाया है। जानकारी के अनुसार कोर्ट में दायर हलफनामे में चीफ सेक्रेटरी और डिविजनल कमिश्नर की ओर से बक्सर में गंगा नदी में मिले शवों के आंकड़े मैच नहीं कर रहे थे। साथ ही पटना हाईकोर्ट ने कहा कि बिहार सरकार रिपोर्ट में यह भी बताया कि बक्सर में मार्च 2021 से कितने लोग कोरोना से मरे हैं और कितने लोगों की मौत अन्य कारणों से हुई है। इसके अलावा पटना हाईकोर्ट ने इसके साथ ही कोरोना के मरीजों के अस्पताल लाने के लिए पर्याप्त संख्या में एम्बुलेंस की व्यवस्था करने का निर्देश भी सरकार को दिया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भारत की सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।